है तो है है यूद्धों मैं राज पूचर प्राज वर आप देख्रेंग सिब्टैग तो अज की विविव में बात करने वाले हैं लावा के जैड़ 6-T1 प्रो के फोन के बारे में तो दोस्तों अगर आप भी एक बजट रेंज में फोन खड़ी दना चाहरे हैं शेहजार तक का आपको एक बैस्ट फोन चाहिए तो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए एक बैस्ट फोन लेकर आया हूं अगर आप जियो फोन नेक्स ना वेट कर रहे थे और आपको जियो फोन नेक्स पसंद नहीं आया तो आप सोच रहे हैं कि alternative कोई इससे भी सस्ता फोन मिल जाए जो की best हो तो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपकी problem solve करने वाला हूं उससे पहले मैं आपको बता दू अगर आपकी पैड़ से सीधा shift होना चाह रहे हैं स्मार्ट फोन में तभी ये वीडियो आपके लिए बनिये अधरवाइज आपके लिए ये वीडियो नहीं बनिये क्यों क्योंकि अगर आपकी पैड़ का फोन चलाते थे और आप सोच रहे कि स्मार्ट फोन में मैं shift हो जाऊं और एक अच्छा budget range में आपको यही बताने वाला हुगी कैसे आप अच्छे budget range में आपको अच्छा फोन देखने को मिल जाएगा तो दोस्तो वीडियो में बने रहें वीडियो पुरा देगें और वीडियो पसंद आई तो लाइक करना आप बिल्कुल उपने बूले चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो तो दोस्तो अगर हम लावा Z61 pro फोन की डिस्पली बात करें तो दोस्तो इस पोन में आपको 5. 5.4 इंच की TFT LCD डिस्पली देखने को मिलती है साथ यह अगर हम इस फोन के रैजुलेशन की बात करें तो दोस्तो इस फोन में आपको 720 गुना 1440 पिक्सल का आपको इस में रैजुलेशन देखने को मिलेगा और महीं अगर हम इस फोन की स्क्रीन टू बोडियो की बात करें त तो दोस्तो इस फोन में आपको one point eight गीका डाज्ट का octa code पसेशन देखने को मिलता है जो कि आपको अच्छे परफॉरमेंस के साथ आता है तो दोस्तो अगर हम लैक की बात करें तो दोस्तों यह लैक बिलकुल भी नहीं होने वाला है अगर हम इस फोन के operating सिस्टम के बात कर तो दोस्तो इस phone में आपको Android 10 पर काम करने वाला आपका operating system आ जाता है जो कि आपका Android 10 अगर आपको मिल रहा है तो बहुत अच्छी बात है तो दोस्तो इस phone में आपको 2GB का RAM देखने को मिलेगा और साथ ही आपको 16GB की इंटर्नल मेमोरी देखने को मिलती है और वहीं अगर आप इसका storage बढ़ाना चाहते हैं तो आप 182GB तक आप इसमें memory card के जरिया आप इसका storage बढ़ा सकते हैं अब बात करते हैं इस phone के camera की तो दोस्तो इस phone में आपको single camera आपको देखने को मिलता है जो की 8MP का आपका single camera है जो की back में आता है और जो अगर हम इस phone के video calling या front camera SLP camera की बात करें तो दोस्तो इस phone में आपको 5MP का front camera देखने को मिलता है तो आपको बता दू अगर आप सीधा keypad से सीधा shift होना चाहते हैं smartphone में तभी यह phone आपके लिए बनाए अगर आप अच्छा phone पहले से चला रहे हैं keypad से अलग आप smartphone चला रहें तो यह phone आपके लिए नहीं बना मैं बात कर रहा हूं अगर आपकी पैर से सीधा smartphone में shift होना चाहते तो यह phone आपके लिए best होगा अब बात करते हैं इस phone की बैटरी की तो दोस्तों आपको बैटर देखने को मिलती है साथ ही इसमें आपको पांच वार्ट का आपको इसमें चार्जिंग भी देखने को मिलेगा अब बात करते हैं इस phone के ने रखा है 5999 रुपे तो दोस्तों 5999 में यह phone आपको मिलने वाला है और महीं अगर इस phone की compare जियो फोन नेक्स से करें कि क्यों यह best है जियो फोन नेक्स से तो दोस्तों आपको बता दे जियो फोन नेक्स में आपको अगर आप dual sim चलाते हैं तो आप जियो में ही net चला सकते हैं ना कि other network पर आप net चला सकते हैं और आप इसमें dual 4G चला सकते हैं और किसी में भी आप net चलाना चाहिए वो आप चला सकते हैं तो दोस्तों इसमें खास feature यह दिया गया है बाकी कुछ आपको difference नहीं देखने में मिलता अगर आप चाहे तो जियो फ आपकी पैर से shift होना चाह रहे हैं स्मार्टपोन में तो 6000 में यह आपको best phone देखना मिल रहा है लावा Z61 Pro यह आप purchase कर सकते हैं तो दोस्तों आई होप आपको यह वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजी चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल आपके लिए जैनल